आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV, ये है प्राइम टाइम। देश में बहुत सारे लोग हैं जिनको हम जानते हैं, कुछ को जानते हैं अच्छे कामों के लिए, कुछ को जानते हैं बुरे कामों के लिए, लेकिन कुछ लोगों के कामों को जो अच्छे हैं उन्हें भी हमारे देश की मीडिया, जिसे हम मनुवादी मीडिया भी कहते हैं या प्रसार माध्यम कहते हैं, वो उन्हें भी बुरा कहती है जो अच्छा काम करते हैं। ऐसे ही कुछ लोगों का अगर उदाहरण ले तो उदाहरण है जो कि बैंडेड क्वीन जिसे कहा जाता है फूलन देवी, या फिर जिसे तस्कर कहा जाता है चंदन का तस्कर, वो है वीरप्पन। आज वीरप्पन के बारे में जानते हैं। वीरप्पन गोंड ने 17 वर्ष की उम्र में जंगलों में अपनी हुकूमत कायम कर वहां आसपास के मनुवादी शासन प्रशासन में भय पैदा कर दिया था। श्रीनिवासन ब्राह्मण ने वीरप्पन की बहन को प्यार के झांसे में रखकर वह गर्भवती बनाकर शादी से इनकार कर दिया, तो वीरप्पन गोंड ने श्रीनिवासन की हत्या कर दी और वीरप्पन ने श्रीनिवासन के टुकड़े-टुकड़े कर मछलियों को खिला दिया। वीरप्पन गोंड के प्रभाव के कारण ही वहां के आदिवासियों को अत्याचार, बलात्कार, हत्या एवं शोषण से मुक्ति मिल गई थी और उन्हें मजदूरी का भी पूरा पूरा पैसा मिलने लगा था, जो मनुवादी शासन प्रशासन नहीं चाहता था कि आदिवासियों की आर्थिक हालत में फायदा हो या सुधार हो। फिल्म अभिनेता राजकुमार का अपहरण करने के बाद वीरप्पन ने सरकार के सामने राज्य की 10 प्रमुख समस्या रखी थी और मांगे पूरा करने का अल्टीमेटम भी दिया था। क्या थी वो मांगे? पहली थी कावेरी पानी का विवाद जब तक हल नहीं होता तब तक कर्नाटक सरकार तमिलनाडु के लिए प्रति माह 250 टीएमसी पानी दे। दूसरी मांग थी सन 2091 में भड़के कावेरी पानी विवाद में जो तमिल पुलिस फायरिंग में लोग मारे गए थे उनके परिवारों को उचित मुआवजा मिले। उसकी तीसरी मांग थी स्पेशल टास्क फोर्स की ज्यादतियों की जांच करने वाले सदाशिव आयोग की रिपोर्ट के आधार पर ज्यादतियों से पीड़ित आदिवासियों को प्रति व्यक्ति 10 से 5 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए। उसकी चौथी मांग थी टाडा के तहत बंद इक्यावन आदिवासी कैदियों को फौरन रिहा किया जाए, क्योंकि पुलिस ने अपनी नाकामी की वजह से निर्दोष आदिवासियों को टाडा के तहत बंद कर दिया गया है। पांचवी उसकी मांग थी पुलिस ज्यादतियों में मारे गए 9 अनुसूचित व जनजाति के लोगों को उचित मुआवजा दिया जाए। छठवीं मांग थी नीलगिरी की पहाड़ियों पर चाय पत्ती तोड़ने वाले मजदूरों को प्रति 1 किलोग्राम चाय पत्ती के 15 रुपए दिए जाए। उसकी सातवीं मांग थी तमिल कवि और समाज सुधारक तिरुवल्लुवर की प्रतिमा बैंगलोर में लगाई जाए। आठवीं उसकी मांग थी तमिल नेशनल लिबरेशन आर्मी के तमिलनाडु जेल में बंद 5 लोगों को रिहा किया जाए। उसकी नौवीं मांग थी कि कर्नाटक सरकार तमिल भाषा को अतिरिक्त राजभाषा का दर्जा भी दे।
दसवीं मांग थी मजदूरों की मजदूरी बढ़ाई जाए। आदिवासी वीरप्पन गोंड को पकड़ने के लिए सरकार ने स्पेशल टास्क फोर्स बनाई, मगर 150 बेकसूर अनुसूचित व जनजाति के लोगों के हत्यारे रणवीर सेना और उसके मुखिया पर मनुवादी सरकार व मीडिया ने कभी भी हाय तोबा नहीं मचाई, जबकि वीरप्पन गोंड ने किसी भी आदिवासी अनुसूचित जाति के व्यक्ति की हत्या नहीं की, बल्कि उन मनुवादियों की हत्या की जो उन्हें पकड़ने या मारने आए थे और जो पहले से अत्याचारी एवं बलात्कारी भी थे। अंबेडकर मिशन पत्रिका के मुताबिक वीरप्पन गोंड एक वीर मूलनिवासी महायोद्धा था और आदिवासियों में बहुत लोकप्रिय भी था। महानारी फूलन देवी ने 22 ठाकुर मनुवादियों की हत्या कर अपने बलात्कार का बदला लिया और वही वीरप्पन गोंड ने आदिवासी समुदाय की बेहतर सुरक्षा, सामाजिक, शैक्षणिक व आर्थिक सुरक्षा प्रदान की। वही भारतीय मनुवादी मीडिया ने फूलनबाई को दस्यु सुंदरी और वीरप्पन को चंदन तस्कर घोषित वंचित समाज के मुंह पर करारा तमाचा जड़ दिया था। आदिवासी राजा प्रवीर चंद गोंड व अन्य दो आदिवासी राजाओं का भारत में विलय के दौरान क्या हश्र हुआ ये कोई नहीं जानता। जिस सादगी से वीरप्पन गोंड की विधवा पत्नी व दो मासूम लड़कियां फटेहाल जिंदगी जी रही है, उन्हें देखकर क्या आप यकीन करेंगे कि उसने करोड़ों रुपए कमाए हैं? यही स्थिति आदिवासी महाक्रांतिकारी बिरसा मुंडा के परिवार की भी है, मगर अधिकांश वंचित समाज या तो उन्हें जानता नहीं और ना ही उन्हें कभी जानने व समझने की कोशिश करता है। तमिल समुदाय आदिवासी है। तमिलनाडु के धर्मपुरी स्थित अस्पताल में वीरप्पन की लाश को देखने आए ग्रामीणों ने एसटीएफ से वीरप्पन की हत्या किए जाने पर बेहद आक्रोश जताया था। बैसठ साल के वेंकटमाल को लगता है कि उसने अपना बेटा वीरप्पन के रूप में खो दिया। पुलिस ने वीरप्पन के रिश्तेदारों को धमकी देते हुए उसी रात को चारों लाशों को जलाने की कोशिश की थी। एसटीएफ जल्दीबाजी में तीन लाशें जलाने में कामयाब हो गया, मगर मानव अधिकार संस्थाओं के पदाधिकारियों व वीरप्पन की पत्नी मथुलक्ष्मी, भाई मैदान व आदिवासियों के विरोध के कारण वीरप्पन की लाश को दफनाया गया। मगर वीरप्पन के अंतिम संस्कार की पुलिस ने बिल्कुल अनुमति नहीं दी। रिश्तेदारों, डॉक्टरों से हासिल जानकारी के मुताबिक वीरप्पन के हाथ पैर कुचले गए थे तथा उसका लिंग मनुस्मृति के नियम के अनुसार काटा गया था। वीरप्पन की हथेलियां जली हुई पाई गई थी। उसे कुल्ले की हड्डी पर इतना मारा गया कि वो चूर चूर हो गई। गर्दन पर सुइया चुभने के अनगिनत निशान थे, मगर रिश्तेदार यह बात किसी को उजागर नहीं कर पाए, क्योंकि उन्हें डर था कि कई जयललिता सरकार एसटीएफ के हाथों उनका फर्जी एनकाउंटर कर उन्हें वीरप्पन का साथी घोषित न कर दे।
दीगर सूत्रों से इकट्ठा की गई जानकारी के मुताबिक वीरप्पन को उनके मुखबिर हुए साथियों ने वीरप्पन को धोखे से बेहोशी की दवा दे दी थी और एसटीएफ के मनुवादी अधिकारियों ने वीरप्पन को गिरफ्तार कर बुरी तरह से यातना देकर मार दिया था। एसटीएफ द्वारा इंकाउंटर की झूठी कहानी गढ़ी गई थी। बेंगलोर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एसटीएफ प्रमुख विजय कुमार ने पत्रकारों और जांच अधिकारियों को खुलेआम धमकाते हुए कहा कि हम सच्चाई की खोज करने वाली टीमों से निपटना अच्छी तरह जानते हैं। ब्राह्मणवादी अखबार दिनरमाला में झूठे नामों से धमकियां दी गई कि अगर उन्होंने सच्चाई की खोज करना जारी रखा तो उन्हें गिरफ्तार होना पड़ेगा। मरने वालों के रिश्तेदारों को धमकियां दी गई, वे सच्चाई की खोज करने वाली टीमों को कुछ नहीं बताए। हाईकोर्ट में मुकदमा दर्ज करने के बाद ही रिश्तेदारों को वीरप्पन गोंड व अन्य मृतकों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिल पाई थी। एसटीएफ के अधिकारियों ने जांच एजेंसियों को एम्बुलेंस, घटनास्थल व सबूतों का मौका मुआयना नहीं करने दिया गया था। मानव अधिकार आयोग की प्रार्थना शासन प्रशासन ने ठुकरा दी थी। एसटीएफ ने पूरे जंगल को ही यातना शिविर में बदल दिया था। एडवोकेट तथा मानवाधिकार कार्यकर्ता मान बालमुरुगन ने अपनी किताब सोलागार डोड्डी में क्रूर यातनाओं की तस्वीरें छापी और बताया है कि एसटीएफ किसी भी आदिवासी को पकड़कर क्रूर यातनाएं देकर मार डालती है और एनकाउंटर में मरा हुआ घोषित कर देती है। यातनाओं देने का विवरण बहुत डरावना है, जिसमें युवतियों के साथ बलात्कार, युवक युवतियों के अंगभंग करना, योनि अत्याचार, हत्या, विभिन्न भीषण यातनाएं आदि शामिल है। कर्नाटक सरकार ने सदाशिव आयोग की जांच बंद करवा दी है, क्योंकि कर्नाटक केंद्र सरकार व शासन प्रशासन पर मनुवादी ब्राह्मणों की व्यवस्था कायम है। उपरोक्त तो हालात कश्मीर से कन्याकुमारी और असम, पूर्वी, दक्षिणी और उत्तरी पश्चिमी क्षेत्रों के आदिवासी व अनुसूचित जातियों के लोगों के साथ आज भी कायम है। मनुवादी आतंकवाद आज शहरों व नगरों में विभिन्न संस्थाएं, संगठन, संघ, सेना बनाकर आतंकवादी कार्रवाई करती है, क्योंकि किसी न किसी रूप में भारत प्रशासन, कानून, मीडिया व सेना में मनुवादियों का वर्चस्व है और अधिकांश वंचित समाज उनकी बंदर सेना वोट बैंक के अंगरक्षक बनी हुई है। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि कश्मीर में अधिकांश आदिवासी है, अनुसूचित जाति के लोग थे, आदिवासी थे, जो लोग मनुवादी ब्राह्मणों के अत्याचार और शोषण के कारण हत्या और बलात्कार से पीड़ित होकर मुसलमान बन गए थे, जबकि मनुवादी ब्राह्मण वहाँ आज भी शासन प्रशासन में घुसपैठ किए हुए है। पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी व उत्तर भारत में आदिवासियों को आतंकवादी, उग्रवादी, नक्सलवादी, माओवादी के नाम पर अफसा कानून के तहत मारा जा रहा है और समस्त भारत में आदिवासी व अनुसूचित जाति के लोगों का सामाजिक, धार्मिक, मानसिक, आर्थिक व शैक्षणिक रूप से शोषण, हत्या, बलात्कार कर प्रताड़ित किया जा रहा है। क्या हम शहर में आकर सुरक्षित हो गए हैं?
यह आपका भ्रम मात्र है, क्योंकि शहर, कस्बों, गांवों में भी किसी ना किसी रूप में मनुवादी व्यवस्था आपका व आपके बच्चों का सामाजिक, धार्मिक, मानसिक, आर्थिक, शैक्षणिक रूप से शोषण कर रही है। आप प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से मनुवादी ब्राह्मणों के शासन व प्रशासन में बंदर सेना, वोट बैंक, अंधभक्त बनकर सहयोग कर रहे हैं। ये आपको बात समझनी होगी। बाकी आप खुद समझदार हैं। आप देख रहे हैं प्राइम टाइम, ये है AWAAZ INDIA TV.